प्रिय छात्राओं, बीए प्रथम वर्ष के प्रथम सेमेस्टर के हिंदी काव्य प्रश्न पत्र के ऑनलाइन शिक्षण में आपका स्वागत है। जैसा कि पूर्व में सूचित किया गया है कि कोविड 19 के कारण महाविद्यालय आपके लिए बंद है, भौतिक रूप से शिक्षण नहीं होगा, तो ये उसी क्रम में ऑनलाइन शिक्षण के लिए ये वीडियो है। हमारा जो प्रश्न पत्र जो हम पढ़ रहे थे बीए प्रथम वर्ष के छात्र छात्राएँ, वो प्रश्न पत्र में हम आधुनिक काल में भारतेंदु को पूरा कर चुके हैं और उसके आगे अब जयशंकर प्रसाद के काव्य को इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे। इससे पहले दो तीन बातें आपको बता देते हैं कि शुरू करने से पहले जो व्याख्या है जयशंकर प्रसाद के काव्य की, कि आपके आपके शिक्षण को जूम पर भी करने के या किसी एम एस टीम पे भी प्रयास करेंगे, उसके लिए आईडी आपको दिया जाएगा। लेकिन उससे एक समस्या जो आप लोगों ने पहले बता रखी है कि आपके पास हर समय फ़ोन उपलब्ध नहीं हो पाता है, तो उसके लिए जो कुछ ही लगता है कि कुछ ही स्टूडेंट्स हैं जो उसका लाभ ले पाएँगे, इसीलिए ये YouTube channel के माध्यम से आप जब भी आपके पास फ़ोन उपलब्ध होता है तो जो ग्रुप है हमारा बीए प्रथम वर्ष का जो ग्रुप है, उस ग्रुप में YouTube पर ये लेक्चर के ये सारे वीडियो जो कई पार्ट में विभाजित होंगे, उन सभी वीडियोज को एक एक करके अपलोड किया जाएगा और उनका लिंक आपको ग्रुप में शेयर किया जाएगा। तो वो जिस क्रम में हम ग्रुप में लिंक उनके शेयर करेंगे उसी क्रम में वीडियो को देखेंगे और पूरा लेक्चर आपका हो जाएगा पूरे शिक्षण का। उसके साथ अगर उससे संबंधित किसी के कोई प्रश्न हैं, जो भी पाठ जो भी उस दिन पढ़ाया गया है, लेक्चर लिया गया है, उससे संबंधित, उस पाठ्यक्रम से संबंधित कोई भी अगर आपको कंटेंट से संबंधित क्वेश्चन आपके माइंड में है तो वो क्वेश्चन आप YouTube के माध्यम से एक निश्चित समय के लिए हम उसे खोलेंगे, इसकी सूचना भी ग्रुप में देंगे और उस समय आप उसको पूछ सकते हैं। किंतु याद रखें कि आपके प्रश्न जो है वो शिक्षण से संबंधित ही होने चाहिए। स्कूल कब खुलेगा, वो कॉलेज कब खुलेगा और आपको अन्य जो जानकारी हैं, इस तरह की पूछताछ के लिए उसका प्रयोग आप नहीं करेंगे। जो संबंधित है शिक्षण से वही प्रश्न आएगा। तो अब हम सीधे आपको इस बुक की तरफ़ ले चलते हैं। आप भी अपने बुक के साथ तैयार होइए। दूसरे वीडियो में हम बुक की पंक्तियों पर ही एक एक पंक्ति की व्याख्या करेंगे, उसको समझते हुए चलेंगे। और आप भी अपनी बुक के चूँकि सामने आपके रहेगी तभी उसको समझ पाएँगे, इसलिए बुक लेकर के बैठिए और फिर अगले वीडियो में उसके हर पंक्ति की व्याख्या को समझिए।